नमस्ते दोस्तों मैं विमल संगाने आपका स्वागत करती हुए तो दो-तिन दिन से मैं इतना बीजी थी कि देखो मेरे प्लांट्स में भी पानी डालने का कभी टाइम नहीं था और मैं दो-तिन दिन से घर भी नहीं थी वीडियो अगर मैं बना भी रही थी बड़ी वाली तो फिर वह भी डालने का टाइम नहीं था तो कल मैंने एक शॉड वीडियो ही डाली थी आप देख सकते हो कि सभी प्लांट कैसे मुर्जाय हुए हैं और सभी प्लांट की देखो यह कैसी कंडिशन हो रही है सब के अंदर पानी की कमी हो रही है यह देखी इन सब का क्या हाल हो खर रहा तो अब मेर ही ढेखी की जारे पीछे एक पी ला भी पड़ गया तो इनका बुरा हाल हो रहा है यह देखी, इनका इनमें कलीरा भी लगी हो इंदाख हुई थी, और तो इनका इस तरह से यहाल हो रहा है और अभी थोड़ा सा मैंने में डाला था तो टाइम नहीं था दो दिन से घर से बाहर जाना पड़ रहा था कभी आना और जाना लगा हुआ था तो इस वोजे से पानी नहीं दे पाई थी मेरा बर्टे था बच्चे शॉपिंग में लगे वे थी और अंदर भार के चक्कर में ताइम नहीं निकल पाया तो इस वाले प्लांट में भी आप देख सकते हो कि कितनी कलिया लगी है और कितने सारे फूल मुर्जाय में कुछ अभी भी लगे वे तो यह भी प्लांट बहुत अच्छे से भर भर के चल रहा है बाकी मेरे सारे इसको प्यार तो बहुत करते हैं इनके लिए टाइम भी बहुत जादा निकालते हैं मगर कभी कभी टाइम निकालते निकालते भी ऐसा हो जाता है कि थोड़ी सी भी कमी इनके लिए घातक शिद्ध हो सकती है जो कलिया अगर लगेगी तो वो गिर जाएगी पानी की कमी की व टेए तो लगीवी कलियां भी गिरा देगे। तो आमक alors पानी का जादा से जादा ध्यान दकना चीए पानी की कमी होने देने चीए वैसे तो मैं जादा तरे इनके अंदर सब ही के नीचे आप देखोगे कि प्लेट या पोट कुछ ना कुछ मैंने लगा रखा कि अगर पानी उनमें चला जाए तो बाद में ये पानी उससे ले ले मगर कुछ पोट ऐसे भी है जिन में नहीं लगे हुए है तो उनकी वज़े से उनमें पानी की कमी हो गई है और जो क प्लांट को जादा से जादा पानी की जोरत है इसमें भी देखो नीचे पोट लगा हुआ है तो सब में मैं पानी पहले से देखके जाती हूं इसमें भी मैंने अमरेला पाम की कटिंग लगाई थी ये देखे इसमें ये कटिंग भी मेरी इस तरह से चल गई है और उसमें भ बहुत हेल्दी और अच्छे से जल रहे हैं यह देखे इसमें भी पानी की कमी हो गई है छोटा पोट और नीचे ट्रे नहीं लगी है तो वह भी परेशान है तो काफी जब कि मैं कल चाम को एक राउंड लगा के गई थी जिन जिन को जादा जोड़ा थी उन सब में मैंने पान पानी की कमी हो गई तो इसमें पतियां नीचे गिरा दी और तोड़ी पतियां इसकी सूख भी गई तो हमें पानी के लिए भी पूरा-पूरा ध्यान रखना चाहिए पानी की कमी प्लांट में नहीं होना देना चाहिए अभी तो फिर भी मौसम ठंड़ा हो गया है मौसम में ठंडक हो गई है तो यह पानी की कमी अभी तो बरदास कर लेंगे अगर जादा कर नहीं हो तो बरदास नहीं कर पाते हैं और हमारे यहां देखिए यह रेनलीली फिर से खिला है यह देखिए रेनलीली लगातार खिल रहे हैं और यह देखिए इसने कली गिराई है यह हूँ फर्स टाइम ऐसा हुआ है कि इनमें पानी की थोड़ी के मतलब है एक दिन सरफ एक दिन के लिए हाल है छोटे-छोटे प्लांट्स में तो मैं पहले दिखके जाती हूँ जो बड़े प्लांट होते हैं वह तो फिर पानी ना ढानने पर बरतास कर लेते हैं अब मैं अपको इस वहले प्लांट से और और क्या कहते हैं सर्चो की खली और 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 बॉन मील भी डाला था तो यह सब डालने के बाद आप देख पा रहे हो इसने कितने सारे फूल दिये और कितने सारे इसने भर-बर के इस तरह से कलियां लगाई है यह देखिए चारो तरफ इसने फूली फूल इसे प्लांट में इसने दिये यह देखिए है ना और एक फूल इसने कितना अंदर नीचे जाके इसने फूल खिलाया देख पार है यह देखो अंदर तक इसने इस तरह से कितने बड़े साइज कर नीचे इसने फूल लगाई कोई ऐसी जगा इस प्लांट ने नहीं छोड़ी जिसमें इसमें तो 30 अगस्त को किया हूँ और मेरा ट्रीटमेंट और बहुत अच्छा रहा नीचे तक इसमें देखिए एक तो अंदर फूल खिला हूँ इस तरह से नीचे तक इसमें कलियां खिली है तो 30 अगस्त के बाद का आप रिजल्ट देख सकते हो मैंने जो जो खाद इसमें दी थी व पोस्ट डेली वीडियो में बता रही हूँ तो एक मिनट वहां पानी का पोट भर गया है जरा उस पाइप को उधर कर देते हैं नहीं तो फर्स पे पानी की चड़ कर देगा तो इसको मैं भार के इसलिए रखती हूं कि कभी छोट पानी नहां देना पड़े अमर्जंसी होत चोटे-चोटे प्लांट को ये पानी देने में आसानी रहती है तो मैं इनको भार के रखती हूं तो आप देख सकते हो मैं 30 अगस्त का ट्रीट्मेंट करी थी उसी प्लांट के बारे में आपको बता रही थी ये देखिए कितने सारे इसने फूल लगाए हैं मैं गिनमा भी स 17, 18, 19, 20 और एक नीचे फूल खिला हुआ है 21 और छोटी-छोटी कलिया उनको तो गिनना और मुश्किल है जो छोटी-छोटी सी ओर कलिया लगी हुए तो 21 फूल तो मैंने आपको इसके अंदर अभी-अभी में दिखा दिए ये देखिए कैसे इसके अंदर ये और अंदर की साइट जो ये और भी इसके साथ साथ जो कलिया लगी है वो तो गिनने में आई नहीं रही और एक सबसे नीचे अंदर देखो कैसे फूल खिला हुआ तो ये प्लांट हमारी जो ट्रीटमेंट हमने दिया था और वो जो खाद हमने दिती बहुत अच्छे से उसने काम किया त मेरे जो खाद डाली थी उसके बाद और इस प्लांट को मैंने रिपोर्ट किया था उसके बाद आप देख सकते हो कि कितने ज्यादा इसने फूल लगाया है तो आप भी इस तरह से खाद डाल सकते हो अपने प्लांट के अंदर तो ऐसे ही आपका प्लांट भी इस तरह से भर दे रहा है और जो उधर क्रीम कलर का मेरा जो प्लांट लगा हुआ है वह भी बहुत अच्छे से फूल दे रहा है उसके अंदर भी मैंने खाद डाली थी वह तब उसने अपने फूल का साइज भी बढ़ा दिया और फूल की संख्या भी बढ़ा दी तो continue वह भी फूल दे रहा और इसने भी अपने फूल का साइज भी बढ़ाया है इस वाले प्लांट ने और यह भी लगातार फूल दे रहा है तो आप भी इस तरह से अपने प्लांट के अंदर खाद डाल सकते हो और ट्रीटमेंट कर सकते हो तो चलो अब हम उस सेट चलते हैं और कुर्मा ने फिर से ने फूल लगाया है नए इकलिया लगाई है यह लगा अतार से दो ड़ाई महिने से कुर्कुर्मा फूल दे रहा है तो मेरे सारे प्लांट बहुत हल्दी और बहुत अच्छा से काम कर रहे है और इसने भी फिर से फूल लगाया यालो वाला तो चलो मैं अपनी वीडियो को करती हूं कल फिर मिलते हैं एक नहीं वीडियो के साथ मेरी वीडियो गर आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए और बेल का बुटन प्रेस करना मत भूले जिससे के आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे है धन्यवाद